हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबों के बीच। देखिए, munger university का B.Ed फर्स्ट ईयर का हम V V I question आपका कोर्स टू के लिए आए हैं। देखिए, इससे पहले हम कोर्स वन का डाल दिए हैं, जो नहीं देखे होंगे जाके देख लीजिएगा, समझे। कोर्स वन जो आपका चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप है, उसका हम आपका V V I question डाल दिए हैं, आप जो नहीं देखे होंगे जाके देख लीजिएगा। देखिए, munger university में 2020 से 22 वाले यानी उनका एग्जाम होने वाला है। देखिए, एग्जाम होगा क्योंकि देखिए जो आपका munger university है पहले भागलपुर यूनिवर्सिटी में था, समझे। तो भागलपुर यूनिवर्सिटी का डेट दे दिया है, तो आप लोग का भी एग्जाम अभी डेट नहीं दिया है, लेकिन वो भी जल्दी ही दे देगा, समझे। तो आप लोग तैयारी में लग जाइए, क्योंकि कब वो डेट दे सकते, मतलब कभी भी आपका डेट दे सकता है। देखिए, ऊपर लिखा हुआ है B.Ed first year V V I question 2021 Munger university course two contemporary India and education. जो आपका कोर्स टू का क्या नाम है, Contemporary India and education, समझे। देखिए, एगो चीज़ बताते हैं। देखिए, आपका जो कोर्स वन टू थ्री होता है, ये आपका अस्सी नंबर का पेपर होता है, यानी अस्सी नंबर का एग्जाम होता है और बीस नंबर का आपका क्या होता है, प्रैक्टिकल होता है, समझे। तो अस्सी नंबर में आपका पाँच यूनिट पाँच यूनिट देता है, पाँच यूनिट में आपका दो दो क्वेश्चन रहेगा, दो दो क्वेश्चन में आपका एक एक का आंसर देना है, यानी दस क्वेश्चन रहेगा, पाँच का प्रत्येक यूनिट से पाँच क्वेश्चन का जवाब देना है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। लिखा हुआ है यूनिट वन में। देखिए, एगो चीज़ बताते हैं कि हम आपका जो गेस किए हैं, देखिए दिन मतलब पूरा समय लग गया एक दिन, मतलब पूरा क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना। आपका जो munger university है दो साल से, यानी उन्नीस और बीस, दो बार एग्जाम ली है आपका B.Ed फर्स्ट ईयर का। उससे पहले भागलपुर यूनिवर्सिटी में, समझे, दो हज़ार अठारह में अलग हुई और उन्नीस और बीस में B.Ed फर्स्ट ईयर की एग्जाम, तो उसके क्वेश्चन के आधार पर फिर आपका भागलपुर यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन के आधार पर मतलब गेस किया। और सिलेबस की भी था, देखिए आपका सिलेबस भी बताएंगे कि यूनिट आपका वन में क्या सिलेबस, यूनिट टू में क्या है, यूनिट थ्री में क्या है, ये सब बताएंगे। जैसे यहाँ पर सिलेबस आपका है वो सब चीज़ हम आपको बताएंगे, समझे। तो आइए पहले हम क्वेश्चन देखते हैं क्या गेस किए हैं। देखिए, आपका जो क्वेश्चन आपका जो पूछा हुआ था, देखिए दो हज़ार बीस में क्वेश्चन पूछा था आपका बौद्धकालीन शिक्षा की क्या विशेषता है, समझे। और इसमें पढ़ना है कि जो प्राचीन समय की जो शिक्षा थी उसके क्या मतलब कैसे था, क्या था आपका पहले की शिक्षा व्यवस्था कैसी थी, मुस्लिम काल में कैसी थी, बौद्ध काल में कैसी थी, जैन काल में कैसे थी, समझे। तो इसमें पढ़ना है कि उस समय की शिक्षा व्यवस्था कैसे थी। तो वही क्वेश्चन आपका था दो हज़ार बीस में पूछा था कि बौद्धकालीन शिक्षा की क्या विशेषता है। और दूसरा क्वेश्चन आपका था कि मुस्लिम जो समय मुस्लिम काल में शिक्षा के गुण और दोषों का वर्णन करें, समझे। तो ये दो क्वेश्चन पूछा हुआ था। देखिए, तो क्वेश्चन आपका इसमें क्या क्या पढ़ना है आप बता देते हैं, थोड़ा एक मिनट यहाँ ध्यान दीजिएगा। देखिए, लिखा हुआ है, पहला यूनिट है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है, देख लीजिए। देखिए हम सिलेबस के अकॉर्डिंग बता रहे हैं कि आपको तैयारी करने में कोई दिक्कत नहीं हो। देख लीजिए यूनिट वन है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि हड़प हड़प्पा, वैदिक, बौद्ध, जैन, संगम काल के शिक्षा व्यवस्था पर चिंतन मनन और प्राचीन शिक्षा के इस सब के बारे में पढ़ना। फिर आपका मध्यकाल में शिक्षा की व्यवस्था क्या था, फिर ब्रिटिश काल में क्या था और स्वतंत्रता पश्चात क्या था, मतलब इतना चीज़ के बारे में पढ़ना, समझे। तो हम बता देंगे, उसी के आधार पर आप कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो आप आराम से लिख सकते हैं। देखिए हम कौन कौन क्वेश्चन गेस किए हैं। देखिए पहला इसमें क्वेश्चन हम गेस किए हैं कि प्राचीन काल की शिक्षा विशेषताओं की विवेचना करें, यानी प्राचीन काल में जो शिक्षा व्यवस्था था वो कैसा, उसकी क्या विशेषता थी, समझे। तो उसी के पहला क्वेश्चन है कि प्राचीन काल की शिक्षा विशेषता की विवेचना करें, यानी describe the salient feature of ancient period of education, समझे। देखिए इसमें आप थोड़ा थोड़ा सबके बारे में लिख सकते हैं कि जैन के जैन के समय कैसा शिक्षा था, मतलब जो जो प्राचीन समय में जो शिक्षा व्यवस्था था, मतलब उसमें कैसा विशेषता था, उसके बारे में आपको लिखना है। दूसरा क्वेश्चन दिए हैं कि स्वतंत्र भारत के शैक्षिक प्रणाली किस की विकास की चर्चा करें, यानी जब भारत स्वतंत्र हुआ तो विभिन्न प्रकार का शिक्षा आयोग बना, आपका राधा कृष्णन आयोग बना, फिर आपका मुदालियर आयोग बना, फिर आपका कोठारी आयोग बना। तो इस सब के बारे में लिखना है कि स्वतंत्र भारत में जब स्वतंत्र भारत हुआ तो उन्नीस सौ अड़तालीस में आपका उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में आपका मुदालियर आयोग बना, फिर आपका बावन तिरपन में आपका सॉरी अड़तालीस उनचास में आपका राधा कृष्णन आयोग बना, फिर आपका बावन तिरपन में आपका मुदालियर बना, चौंसठ छियासठ में आपका उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ में कोठारी कमीशन। तो ये सब क्या है कि वही कह रहा है कि स्वतंत्र भारत के शैक्षिक प्रणालियों के विकास की चर्चा करें, समझे। तो एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन रहेगा, लेकिन हम एक तीन क्वेश्चन दिए हैं, एक एक्स्ट्रा दिए हुए हैं, समझे। तीसरा क्वेश्चन इसमें है कि चार्टर 1813 की महत्व को स्पष्ट करें, इसके मुख्य संतुतियों को लिखिए। यानी जो ब्रिटिश काल में जो चार्टर एक्ट जो आया हुआ था उसमें क्या मतलब संतुष्टि, मतलब क्या मतलब उसमें सुझाव दिया गया था उसके बारे में लिखना था। तीन क्वेश्चन है, यानी एक प्राचीन से भी हम क्वेश्चन दे दिए हैं, यानी कोई भी क्वेश्चन आपसे प्राचीन से रिलेटेड पूछे, वैदिक काल जो भी मतलब उससे रिलेटेड पूछे तो आप उसको क्या करें जोर से लिख सकते हैं। यानी एक प्राचीन से दे दिए, एक आपका एक स्वतंत्र भारत के बाद दिए और एक ब्रिटिश का दे दिए, समझे। और देखिए एक और चीज़ें बता दें आपका तो मध्यकालीन यानी आपका जो मुस्लिम वाला जो शिक्षा था वो तो पूछ दिया तो पूछेगा नहीं, समझे। इसीलिए आप तीन क्वेश्चन देख के जाइएगा, इससे रिलेटेड पढ़ लीजिएगा, वही आपके एग्जाम में आएगा, समझे। क्योंकि देखिए सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़िएगा ना तो आपको कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, क्वेश्चन घुमा भी देगा तो आप आराम से लिख सकते हैं, समझे। और देखिए एक और चीज़ है, जो किसी को कोई भी दिक्कत हो, मतलब कोई चीज़ पूछना हो तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप है, आप इस पर पूछ सकते हैं, पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर, समझे। आपका ये व्हाट्सएप नंबर है पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर आप व्हाट्सएप करके आप पूछ सकते हैं, समझे। अब देखिए आपका ये हो गया तीन क्वेश्चन देख लीजिएगा किसमें आप यूनिट वन में प्राचीन काल की शिक्षा विशेषताओं की भूमि, वैसे इंग्लिश में भी लिखा है, आप पढ़ लीजिएगा। दूसरा है आपका स्वतंत्र भारत के शैक्षिक प्रणाली के विकास की चर्चा करें, और तीसरा है चार्टर 1813 के महत्व को स्पष्ट करें, इसके मुख्य संततियों को लिखिए, समझे। आइए अब यूनिट टू में आते हैं। देखिए यूनिट टू में आपका शिक्षा से रिलेटेड आपका और थिंकर से रिलेटेड, मतलब शिक्षा के क्षेत्र में मान लीजिए महात्मा गांधी ने क्या किया है, रविंद्रनाथ टैगोर का शिक्षा में क्या योगदान है, विवेकानंद का क्या योगदान है, मतलब फिर विदेशी में डीवी का पूछ देगा, तो ये सब चीज़ के बारे में आपका यूनिट टू में पढ़ना है, समझे। देखिए क्वेश्चन लिखा है कि शिक्षा के शिक्षा के महत्व एवं प्रकृति का विश्लेषण उपयुक्त उदाहरणों के माध्यम से करें। यानी कह रहा है कि शिक्षा, देखिए इसका शिक्षा के बारे में आप पढ़ ही के जाइएगा, क्योंकि आपका जो पेपर का नाम है Contemporary India and education है, समझे। यानी आप एजुकेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन पढ़ ही के जाइएगा कि एजुकेशन क्या होता है, यानी शिक्षा क्या होता है, ये चीज़ पढ़ ही के जाइएगा। तो वही क्वेश्चन है कि शिक्षा के महत्व एवं प्रकृति का विश्लेषण उपयुक्त उदाहरणों के माध्यम से करें, यानी analyse the nature and importance of education with suitable example. अब देखिए, अभी आपको सिलेबस यूनिट टू का दिखाते हैं, एक मिनट रुक जाइए, यहाँ पर देख लीजिए यूनिट टू का सिलेबस देख लीजिए कहाँ गया। हम्म, देखिए यहाँ यूनिट टू लिखा है ना, देख लीजिए इसमें क्या है, लिखा हुआ है कि शिक्षा महत्व एवं प्रकृति, मतलब उसका महत्व प्रकृति क्या होता है, शिक्षित व्यक्ति कौन है, इसका विश्लेषणात्मक समझ। फिर दिया है चिंतन, मतलब थिंकर के बारे में दिया है, कौन कौन थिंकर दिया है, तो आपका सैयद मोहम्मद खान, मतलब सब देखिए एक और चीज़ बताते हैं, बहुत पढ़ना है, लेकिन देखिए सबका कुछ कुछ आप डेट ऑफ बर्थ याद रखिए, और सबका शैक्षिक दर्शन यानी शैक्षिक विचार सबका सेम ही है, समझे। तो उसके लिए आप इंडियन का सबका मतलब मिलता जुलता ही रहता है। फिर आपका ज्योति फुले, स्वामी विवेकानंद है, फिर अरविंद घोष है, पंडित मदन मोहन, मतलब बहुत है, लेकिन आप ज़्यादा नहीं पढ़िए, ऐसा पढ़िए जो एग्जाम में आ जाए, समझे। फिर आपका विदेशी में दिया है प्लूटो दिया है, रूसो दिया है, जॉन डीवी है, समझे, पोलो फेरो है, तो ये सब आपका है, समझे। तो ये आपका क्या हो गया, सिलेबस हो गया, इसके अकॉर्डिंग आप तैयारी कर सकते हैं। आइए अब दिखाते हैं आपको दूसरा क्वेश्चन, इसमें दूसरा यूनिट में कौन क्वेश्चन है हम दिए हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर है कि स्वामी विवेकानंद के शैक्षिक विचारों का वर्णन करें। देखिए सिंपल कोई भी आपसे पूछे, महात्मा गांधी पूछे, तो खाली डेट ऑफ बर्थ याद आप रखिएगा, क्योंकि अलग अलग डेट ऑफ बर्थ अलग अलग, शैक्षिक विचार जो होता है सबका मिलता जुलता ही रहता है, समझे। सब में शिक्षा का क्या अर्थ है, शिक्षा का पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, शिक्षण विधि कैसा होना चाहिए, ये सबसे आप वीडियो भी आप देख सकते हैं, समझे। तो ये क्वेश्चन है कि स्वामी विवेकानंद के शैक्षिक विचारों का वर्णन करें। एक इंडियन दिया है और एक आपका क्या दिया है, एक विदेशी दिए हैं, यानी जॉन डीवी के शैक्षिक चिंतन के समीक्षात्मक अध्ययन करें तथा बताएं कि शिक्षा के उद्देश्य के निर्धारण में क्या योगदान है, समझे। तो यूनिट टू में आप क्या है, एक शिक्षा से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, फिर उसके बाद आप थिंकर के बारे में पूछेगा तो उससे रिलेटेड आप आराम से लिख सकते हैं। महात्मा गांधी पूछे तो क्या आप खाली डेट ऑफ बर्थ चेंज कर दीजिएगा, और स्वामी विवेकानंद का जो पूरी सेम चीज़ मिलता है, समझे, यानी कुछ अलग रहता है तो आप लिखिएगा तो वो, वो चीज़ हो जाएगा, समझे। तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। आइए अब यूनिट थ्री में आते हैं। देखिए यूनिट थ्री में आपका आरटीई से क्वेश्चन आपका रहता ही रहता है, यानी शिक्षा के अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के शैक्षिक प्रावधानों का वर्णन करें, यानी कह रहा है कि the educational provision of right to education in India, समझे। तो ये भी देख लीजिएगा, इसका वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आठवां क्वेश्चन है कि भारतीय शिक्षा पर जाति एवं वर्ण व्यवस्था, वर्ण मतलब जो पहले शूद्र ये सब था ना, तो वो सब तो वही कह रहे भारतीय शिक्षा पर जाति और वर्ण व्यवस्था का प्रभाव आता है, यानी point out the influence of caste and class system in Indian education, समझे। तो ये भी पढ़ लीजिएगा। और नौवां है कि वंचित वर्गों के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या है, इसकी चुनौतियों को लेके। देखिए इसका हम सिलेबस भी आपको बता दें। देखिए एक और चीज़ बता दें, देखिए जो आपका यूनिट टू में क्वेश्चन पूछा हुआ था, आपका दो क्वेश्चन तो पूछता है, तो यूनिट टू में आपका दो हज़ार बीस में पूछा हुआ था आपका एक रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में और फिर आपका रूसो के बारे में पूछा था, समझे। एक विदेशी दिया था, एक आपका क्या दिया था कि इंडियन दिया था। और यूनिट थ्री में आपका जो क्वेश्चन था कि मतलब यूनिट थ्री का हम बता देते हैं कि शिक्षा में संवैधानिक प्रावधान क्या है, क्वेश्चन था आपका कि शिक्षा में क्या संवैधानिक प्रावधान है। तो देखिए आपको हम तीसरा यूनिट का सिलेबस आपको बता दें, देख लीजिए। यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि संवैधानिक संदर्भ भारतीय संविधान में सामाजिक न्याय के साधन के रूप में शिक्षा, सामुदायिक मूल्यों, ये सब के चीज़ के बारे में पूछ चुका है, समझे। फिर समाज में जाति धर्म कैसे प्रभावित करता है, ये सब चीज़ के बारे में क्वेश्चन असमानता के बारे में दो हज़ार बीस में पूछा हुआ था। तो ये आपका सिलेबस हो गया, समझे। इसको आप देख सकते हैं, देख लीजिए ये सिलेबस है आपका, समझे। ये आपका यूनिट थ्री हो गया, समझे। तो यूनिट थ्री में हम बता दिए कौन कौन क्वेश्चन देखना है आपका। तो शिक्षा के अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के शैक्षिक प्रावधानों को वर्णन करें। फिर आप देख लीजिएगा भारतीय शिक्षा पर जाति और वर्ण व्यवस्था प्रभाव डालिए, और इसमें एक एक्स्ट्रा देख लीजिएगा कि वंचित वर्गों के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या है, इसकी चुनौतियों को लिखिए, समझे। तो ये आप देख लीजिएगा। आइए यूनिट फोर में, यूनिट फोर में आपका क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन पी यानी न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी उन्नीस सौ छियासी का वर्णन करें। देख लीजिए इसका भी वीडियो प्ले लिस्ट में मिल जाएगा। फिर निम्नलिखित में किन्हीं दो पर क्या दे उत्तर दे, यानी दो का उत्तर दे। कोठा कोठारी आयोग, N C F T E दो हज़ार नौ, तीसरा आपका समान स्कूल प्रणाली दो हज़ार सात यानी कॉमन स्कूल सिस्टम, उसी के शॉर्ट में क्या बोलते हैं हम लोग C S S C C S S दो हज़ार सात। डी नंबर है जस्टिस वर्मा आयोग रिपोर्ट। तो इसमें से आपको क्या करना है कि दो के बारे में आपको लिखना है, समझे। आप दो जो भी लगे वो लिख सकते हैं। फिर आपका इसमें एक दे दिया एक्स्ट्रा क्वेश्चन कि विद्यालय के विकास में समुदाय एवं शिक्षक की क्या भूमिका है, इसके महत्व को लिखिए, समझे। तो ये तीन क्वेश्चन देख लीजिएगा आप किसमें, यूनिट फोर में। आइए अब यूनिट फाइव में आते हैं, जो लास्ट आपका है कि देखिए कह रहा है कि एन सी ई आर टी तथा एस ई आर टी के विशेष संदर्भ में विद्यालय और अन्य शैक्षिक संगठनों के मध्य संबंधों की चर्चा करें, समझे। तो एक क्वेश्चन देख लीजिएगा।
Describe the relation between school and other educational organisation with special reference to S E R T and N C R T, समझे। और इसमें अगला क्वेश्चन दिए हैं चौदह, आपका जो अगला क्वेश्चन है इसमें कि विद्यालय संगठन के संचालन के लिए प्रयुक्त मूलभूत सिद्धांतों की विवेचना करें। यानी विद्यालय के आप चला रहे हैं तो उसके संचालन के कौन कौन मूलभूत सुविधा होना चाहिए, सिद्धांत होना चाहिए, उसके बारे में लिखना है। यानी describe the basic principle for the functioning of school organisation. और इसमें पंद्रह में दिया है कि निम्नलिखित में किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। पहला एकेडमिक कैलेंडर, दूसरा स्कूल बजट, तीसरा है एन सी टी जो आपका एन सी टी जिसका स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे हुआ था, एन सी टी, और आपका डी नंबर है कि N U E P A, और लास्ट आपका है कि विद्यालय एक संगठन और संगठन के अंग के रूप में। तो इतना आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, इसी में से आपके एग्जाम में रहेगा क्योंकि सिलेबस अकॉर्डिंग है और आपका प्रीवियस ईयर पर मतलब बेस्ट है, समझे, क्योंकि इसी से आपका रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। और हम प्रीवियस ईयर आपका क्वेश्चन भी उन्नीस बीस का डाल देंगे munger university का, समझे। Thank you.